अगर तुमने हिम्मत हो की हजार लोग तुमारे पीछी खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे अगर हजार लोगोंने हिम्मत जुटा लेकि तुम उनके सामने खड़े हो तो पुरे दुनिया जीत चाओगे जिन्देगी का मज़ा हमने बहुत कम लिया है अब वापस लोटा हूँ जिन्देगी भर का मज़ा लूँगा केजिएफ टू रिलीज भी नहीं हुई और केजिएफ थ्री की चर्चा होने लगी है तीन सो रुपे लेकर घर से भागने वाला लड़का कैसे देने जा रहा है बाहु बली को टकर यश का असली नाम क्या है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गरीमा तोमर आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में फादर्स डे के मौके पर केजीएफ के डायरेक्टर प्रशान्त नील से एक फैन ने पूछा एनिफिंग अबाउट रॉकी फादर तो केजीएफ के डायरेक्टर ने विद बिग स्माइल हैश्टैग केजीएफ चैप्टर 3 लिखकर फैन को खुश कर दिया यानि कि केजीएफ के डायरेक्टर ने केजीएफ 3 की तरफ इशारा किया है जी हाँ बनाने का विचार कर लिया है और उनके इस रिपलाई से ये भी साफ हो गया है कि केजीएफ 3 में रॉकी के फादर की स्टोरी दिखाई जाएगी केजीएफ स्टार यश कन्नट फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार है केजीएफ चैप्टर 1 की सफलता के बाद यश ने दुनिया भर के लोगों को अपनी और आकरशिप किया ये एक्टर बॉलिवुड के हिरोस तक पर भारी पड़ गया फैन्स अब बेसबरी से बड़े पर केजीएफ चैप्टर 2 देखने का इंतजार कर दे हैं लेकिन दर्शकों को फिलहाल और इंतजार करना होगा क्योंकि कोरोना वाइरस के कारण सब चीजे रुकी हुई हैं लेकिन इस बीच यश के बारे में एक रोचक किस्सा जानने को मिला है जिसमें पता चला कि वो मात 300 रुपिये लेकर घर से भागे थे रॉकिंग यश ने इंटरव्यू के दरान बताया मैं अपने घर से भाग गया जब मैं बैंगलूर आया तो जैसे ही वहाँ पहुचा मैं डर गया इतना बड़ा डराने वाला शहर लेकिन मैं हमेशा से आत्म विश्वास से भरपूर लड मेरे माता-पिता ने मुझे एक ultimate दिया मैं एक अभिनेता के रूप में अपनी किस्मत आजमाने के लिए स्वतंत्र था लेकिन उसके बाद अगर ये नहीं हुआ तो मुझे वही करना पड़ेगा जो वो कहें उन्होंने आगे खुलासा किया कि उन्होंने सोचा था मैं वाप करने के लिए एक डायरेक्टर को भी असिस्ट किया था जबकि मैंने थेटर किया मैंने बहुत यात्राइं की स्टेज पर मेरा पहला अप्यरेंस लोगों ने नोटिस किया था वहीं यश का असली नाम क्या आप जानते हैं नहीं जानते होंगी इसलिए हम बता देते हैं इसम अभी तक तो दर्शक KGF 2 देखने के लिए एकसाइटेड थे लेकिन इस खबर के बाद वो एक KGF 3 के लिए और भी जादा एकसाइटेड हो गए हैं अब तो शायद ओडियंस यही चाहेगी कि हमें दोनों पार्ट एक साथ ही देखने को मिल जाएं लेकिन वक्त तो किये हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टोडियोज